हाई गाई साइब का एक बार फिर स्वागत है हमारी यूटूब चैनल पर तो आज हम आए हैं दल पत्पुर यह गाउं के पास में ही है और यहां से बीना नदी निकले हुई है यह देखिए बहुत ही सांदार जूला वाई क्या जूला है यार वाई यारे अब तो जूलो रे बहुत ही सांदार जूला है यहां पर हम आये हैं बीना नदी पर बहुत ही सांदार नदी है और पानी अभी आ रहा है और क्या है अभी 15 दिन हो चुके हैं पानी नहीं गरा है तो अभी बादल हो चुके हैं अब लगता है कि पानी गरेगा और यह देखिए आप बीना नदी बहुत ही अच्छा है बहुत ही प्यारी नदी बह रही है यह बढ़िया है भाई साब नजारा यह प्राकृतिक नजारा है और दोस्तों वहाँ पर पुल है ब्रिज बना हुआ है और ये देखिए आप नजारा बीना नदी का और मौसम हो चला है बादलों का पानी गरे का लगता है ऐसा तो गाइस बताईए आप ये नेचर का नजारा प्राकृतिक नजारा आपको कैसा लग रहा है और प्राकृतिक नजारा है मतलब घूमने में बहुत ही मज़ा आ जाता यार और अभी तो ये तो गाओं के पास वह है तो यही आ जाते है और अभी बाहर जाएंगे तो बाहर भी बनाएंगे और क्या ये देखिए बहुत ही सांदार जंगल है बहुत ही घना जंगल है और यह है फत्रों से बनी हुई सीड़ी ये देखी आप बहुत ही अच्छी है और इस से चड़कर हम उपर जाते हैं उचाई बहुत ज्यादा है तो दोस्तों अब हम उपर जा रहे हैं हमने बीना नदी घुम ली है और फोटो वगेरा भी क्लिक कर ली है तो चलते हैं आप उपर की औ और और सीड़ी चल चड़ते चड़ते ठख जाते हैं बया अगया नजारा भी देखना और ठकना भी है किस सभी होता है जिन्दगी है और दोस्तों ये ब्लॉग आपको कैसा लगा ब्लॉग पसंद आया तो भी ब्लॉग को लाइक मतलब वीडियो को लाइक करना यार हैं लाइक नहीं करते तो मज़ा नहीं आता यार भाई लाइक कमेंट करें और यह देखिए आप उपर से नजारा आई नजारा भी वहती सांदार है यार और यहां हमारे खजरा हर्चंद गाओं में जब भी आना तो यहां जरूर आना दल्पतपुर का नजारा देखने के लिए यह देखिए हम मूचाई पर आ चुके हैं यह देखिए भाई नीचे का बाइब तो गाई यह वीडियो आपको केसल की बीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और वीडियो को कर दीजिए शेयर मिल देंक लेगे विलोग में तब तक के लिए समी दोस्तों को थैंक्स दिल से थैंक्स